बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका, अभिनंदन करता हूं आपका इस वीडियो में। और इस वीडियो में बात मैं साइक्लोन स्टॉर्म की करूंगा, क्योंकि अरब सागर के ऊपर एक साइक्लोन बनने की जो संभावनाएं हैं, आशंकाएं हैं, वो लगातार बनी हुई है। और अब सिस्टम का रुख किस प्रकार से है, क्योंकि मेट डिपार्टमेंट यानी कि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के द्वारा अब जो ट्रैक है वो काफ़ी नज़दीक बिताया जा रहा है और ट्रैक में क्या कुछ बदलाव आए हैं मैं इस वीडियो में बात करूंगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहे और जानकारी आपको मोटे तौर पर दिखाऊंगा कि क्या कुछ संभावनाएं बारिश के साथ साथ देश के ऊपर खतरे की है। तो इस समय यानी कि ये तस्वीरें आप देख सकते हैं 10 जून की है और 10 जून को बंगाल की खाड़ी से लेकर Arebian sea तक काफ़ी ज़्यादा सक्रियता बढ़ जाएगी और और इन दोनों ही समुद्री क्षेत्रों पर निम्न दबाव का क्षेत्र विकसित हो जाएगा। यानी कि एक तरफ बंगाल की खाड़ी है, एक तरफ अरब सागर है और दूसरी तरफ भारत के समुद्री क्षेत्र। तो क्या कुछ परिस्थितियाँ रहेगी 10 जून को, तो आप देख सकते हैं कि दक्षिण के राज्यों पर भीषण वर्षा होने की संभावना है। और आपको पहले मेन टॉपिक की बात कर लेता हूँ, एक चीज़ और बताता हूँ इस वीडियो में। जो मानसून 2023 को लेकर जो अनुमान था इस बार 4 जून का, वो साबित नहीं हुआ और इस बार दक्षिण पश्चिम मानसून ने अभी तक फिलहाल कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। और मानसून की अक्षीय रेखा की अगर मैं बात करूँ तो मानसून की अक्षीय रेखा अभी भी जो देख सकते हैं कि यहाँ पर यानी कि श्रीलंका के इलाकों के आसपास बनी हुई है और लक्षद्वीप के कुछ इलाकों को मानसून ने कवर किया है। उसके बाद आज यानी कि 5 जून है और आज भी मानसून ने अपना कोई प्रोग्रेस नहीं किया है। कल 4 जून को भी मानसून ने कोई सक्रियता नहीं दिखाई थी और ऐसे में अब सवाल यह उठता है कि मानसून भारत के राज्यों पर कब दस्तक देगा। और अगर मैं आपको दिखाऊं तो आमतौर पर मध्य प्रदेश की मैं बात कर लेता हूं, जहां पर मानसून 15 से 20 जून के अंदर अंदर पूरे मध्य प्रदेश को कवर कर लेता है और उसके बाद बोहनी का जो कार्य है वो शुरू हो जाता है। तो ऐसे में इस बार सवाल उठते हैं कि कब तक मानसून केरल में दस्तक देगा। अगर केरल में दस्तक मानसून नहीं देता है तो फिर मध्य प्रदेश तक कब तक पहुंचेगा। ऐसे में इस बार भी संभावनाएं कुछ ऐसी है, लेकिन जब सिस्टम बन रहे हैं तो सिस्टम के साथ मानसून क्या धीमा ही रहेगा, आगे नहीं बढ़ेगा, तो ऐसा नहीं है। जब मानसून आगे बढ़ेगा, मानसून की बारिश यहाँ पर होगी, चाहे वो समुद्री क्षेत्र में बनने वाले तूफान के कारण हो या कुछ भी, तो ये डिक्लेयर कर दिया जाएगा कि मानसून आपके शहर में पहुँच गया है और भारी वर्षा की संभावनाएँ उसी प्रकार से 10 जून को भी बढ़ रही है। आप देख सकते हैं 10 जून को संभावनाएँ आप देख सकते हैं कि आंध्र प्रदेश से लेकर तमिलनाडु और केरल के और कर्नाटक के इन इलाकों पर काफ़ी भीषण वर्षा होने की संभावना है और निम्न दबाव का क्षेत्र बंगाल की खाड़ी में 10 जून को, अरब सागर में 10 जून को विकसित हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि सिस्टम बनने के बाद भी जो घाट वाले इलाके हैं इन इलाकों पर काफ़ी भीषण वर्षा होगी और मुंबई सहित आसपास के इलाकों पर बारिश होने की संभावना है। IMD Modal प्रशिक्षण यानी कि मेट डिपार्टमेंट की तरफ से मैंने आगे मॉडल दिखा, तो चलिए मैं आपको भी दिखा देता हूँ। आप ये तस्वीरें 11 जून की है। 11 जून को आप देख सकते हैं कि सिस्टम का इंटेंस बढ़ जाएगा, सिस्टम के प्रभावशाली होने की संभावनाएं जो है बढ़ जाएगी। और दूसरी तरफ थाईलैंड की तरफ से और अरबियन सी से और साथ साथ हिंद महासागर के मॉइस्चर पहुंचने के कारण जो बंगाल की खाड़ी के ऊपर सिस्टम बन रहा है ये भी इंटेंसिफाई हो जाएगा। और आप देख सकते हैं कि लगातार ये सिस्टम इंटेंसिफाई हो रहा है एक तरफ और दूसरी तरफ अरब सी अरेबियन सी में सिस्टम इंटेंसिफाई हो रहा है। तो जब ये सिस्टम इंटेंसिफाई होगा तब बंगाल की खाड़ी से पूर्वोत्तर भारत की तरफ काफ़ी ज़्यादा तगड़ा मॉइस्चर पहुंचेगा, तो संभावनाएं पूर्वोत्तर भारत के ऊपर 11 जून को भीषण बारिश की रहेगी। और मानसून का मुझे लगता है कि मानसून यहाँ पर डिक्लेयर हो सकता है। जब आप देख सकते हैं कि बारिश एक क्षेत्र में एक एरियाज़ में काफ़ी ज़्यादा हो और जून का महीना चल रहा हो और मानसून सीज़न का महीना यानी कि डिक्लेयर हो जाए, मानसून की रेन डिक्लेयर हो जाए, तो वहाँ पर मानसून के आगमन की संभावनाएं भी डिक्लेयर कर दी जाती है। तो क्या कुछ गतिविधियाँ रहती है आने वाले समय में वैसे भी स्पष्ट हो जाएगा और एक अनुमान लगाया जा सकता है भी कि क्या कुछ रहेगी आगे परिस्थितियाँ और किस तरह से मौसम है वो बदल सकता है। तो अरबियन सी में बनने वाला साइक्लोन आप देख सकते हैं डिप्रेशन की क्षमता पहुंच जाएगा और डिप्रेशन की क्षमता में यह दक्षिण यानी कि कह सकते हैं हम कर्नाटक से लगभग 200 किलोमीटर दूर यानी कि 200 किलोमीटर दूर मध्य व पूर्वी अरब सागर के इलाकों पर यह सिस्टम रहेगा और लगातार ये इंटेंसिफाई होकर उत्तर पश्चिमी दिशा में आगे, उत्तर पूर्वी दिशा में आगे बढ़ रहा है और लगातार ये आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से आगे बढ़ रहा है। तो संभावना इसकी भारत के मेन रीजन पर लैंडफॉल करने की भी बढ़ जाती है। ऐसे में क्या कुछ परिस्थितियाँ हैं आगे चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं अभी ज़्यादा इसके ऊपर भी कुछ कहूँगा नहीं, हालांकि मॉडल जिस प्रकार से IMD model प्रोजेक्शन इंडिकेट कर रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट था और क्या कुछ है गतिविधि आने वाले समय में तो ज़रूर बताऊंगा, क्योंकि मेरे डिपार्टमेंट की तरफ से जो भी संभावनाएं होती है वो काफ़ी हद तक सही साबित होती है। और पिछले दिनों मैंने जब वीडियो अपलोड किया यानी कि मैंने उसमें जीएफएस और E M E M C W F के मुताबिक बताया था आपको कि सिस्टम का ट्रैक लगातार भारत के गुजरात और लगातार ट्रैक में बदलाव हो रहे थे। तो फिर एक तरफ जहाँ गुजरात की तरफ में लैंडफॉल कर रहा था सिस्टम, दूसरी तरफ ओमान की तरफ और पाकिस्तान की तरफ भी सिस्टम बता रहे थे, तो कुछ कह नहीं सकते इतना। लेकिन अब मेट डिपार्टमेंट यानी भारतीय मौसम विज्ञान विभाग द्वारा भी कुछ मॉडल इंडिकेट कर रहे हैं कि संभावनाएं भारत के ऊपर भी अब खतरे की बढ़ रही है। और पहले बात बंगाली खाड़ी में सिस्टम की कर लेते हैं तो बंगाल की खाड़ी में सिस्टम का जो है प्रकोप वो बढ़ जाएगा और सिस्टम वेलमार्क लो प्रेशर की इंटेंसिटी में पहुंच जाएगा। इसके वेलमार्क लो प्रेशर एरिया में बनने के बाद आप देखें कि पूर्वोत्तर भारत के तमाम राज्यों पर वर्षा की गतिविधियां बढ़ जाएगी, चाहे वो अरुणाचल प्रदेश हो, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, इन तमाम इलाकों पर मध्यम से भारी वर्षा होने की संभावना है। और उप हिमालय पश्चिम बंगाल में बारिश की गतिविधियां बढ़ेगी इस सिस्टम के प्रभाव से और ये सिस्टम और इंटेंसिफाई होता हुआ इसी दिशा में यानी पूर्वोत्तर भारत की तरफ बढ़ता जाएगा। और इसकी संभावनाएँ मैं बता दूं आपको कि डिप्रेशन या डीप डिप्रेशन तक की ज़्यादा साइक्लोस्टॉर्म ये नहीं बन सकता। और भारत के यानी कि ये जो उड़ीसा से लेकर ये मेन रीजन है, इस प्रकार से इसके आगे बढ़ने की फ़िलहाल कोई संभावनाएं या आशंकाएं नहीं है। तो अब बात कर लेते हैं अरेबियन सी में बनने वाले सिस्टम के ऊपर। तो सिस्टम डीप डिप्रेशन की क्षमता में पहुंच जाएगा। ये स्थिति मैं आपको दिखा रहा हूँ बारह जून की, और बारह जून को संभावना इसके डीप डिप्रेशन में बनने की है। और डीप डिप्रेशन में जब आएगा ये सिस्टम तो आप देख सकते हैं कि दक्षिण के घाट वाले जो पैरेलल इलाके हैं, इन इलाकों पर भीषण वर्षा शुरू हो जाएगी, जिसमें आपको दिखाऊं तो कर्नाटक, केरल और आंध्र प्रदेश, इन इलाकों में, आपको तमिलनाडु, इन इलाकों पर काफ़ी भीषण वर्षा होने की संभावना बन रही है। और मुंबई में बारिश हो सकती है कई स्थानों पर। और आप देखें कि अरेबियन सी का एक बड़ा इलाका इसमें कवर हो जाएगा इस सिस्टम के अंदर। और गुजरात के दक्षिणी हिस्से यानी कि सूरत, वलसाड में भी बारिश होने की संभावना बन रही है। हालांकि सूरत में बारिश कम होगी, वलसाड में ज़्यादा बारिश की संभावना है। और बात कर लेते हैं तेरह जून को क्या कुछ मॉडल इंडिकेट करें सिस्टम के ऊपर, तो आप देख सकते हैं कि संभावनाएं, आशंकाएं लगातार बनी हुई थी और जो प्रबल संभावनाएं तेरह जून को दिख रही है साइक्लोन स्टॉर्म की, साइक्लोन बन जाएगा और इसका नाम होगा बिपाजॉय। और ये नाम अगर मैं आपको बताऊं तो इस बार बांग्लादेश की तरफ से दिया गया है। बिपाजॉय साइक्लोन स्टॉर्म का अगर मैं देखूं तो लगातार इसमें ट्रैक में बदलाव आ रहा था और ट्रैक के बदलाव के चलते डिक्लेयर नहीं हो पा रहा था कि सिस्टम किस दिशा में बढ़ेगा, लेकिन अभी भी भारत के मेन रीजन के पास से ये गुजर रहा है। तो आप देख सकते हैं कि तेरह जून की स्थिति है। तेरह जून को घाट वाले इलाकों पर काफ़ी भीषण वर्षा के साथ तेज़ हवाएँ चलेगी और जो बाढ़ जैसे हालात है वो भी विकसित हो सकते हैं, ऐसी संभावनाएं बन रही है। क्योंकि जिस प्रकार से आपने आपने देखा कि पिछले यानी कि दो हज़ार इक्कीस में तौकते तूफान आया था तो वो गुजरात के ऊपर लैंडफॉल किया, उसके बाद बाढ़ जैसे हालात कई राज्यों पर बन गए थे, महाराष्ट्र और गुजरात, दक्षिण भारत के भी शहर शामिल थे। और जिस प्रकार से हमने देखा था कि वह सिस्टम मूव करता हुआ सीधे गुजरात के ऊपर लैंडफॉल किया। पहले तो भारत के तटवर्ती इलाकों यानी कि ये सिस्टम जिस प्रकार से चल रहा है उसी प्रकार से वो सिस्टम भी चल रहा था और इसे ऐसे गया, ऐसे ऐसे गया और उसने मेन रीजन पर इंटेंस दिखाई और लैंडफॉल किया। बहुत कम चांस होते हैं साइक्लोन के गुजरात की तरफ बढ़ने के या अपने भारत की तरफ आने के, लेकिन कुछ साइक्लोन ऐसे होते हैं जो हवा की डायरेक्शन के अकॉर्डिंग मुड़कर फिर से भारत की ओर या जिस दिशा में उसको जाना होता है उस दिशा में ना जाकर दूसरी दिशा में चले जाते हैं। तो ऐसी संभावना बन रही है। और ये सिस्टम भी आप देख सकते हैं साइक्लोन की इंटेंसिटी में रहेगा, भारत के काफ़ी राज्यों को प्रभावित करेगा और संभावना इसके महाराष्ट्र गुजरात तक संभावितता की है। और ये सिस्टम के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं दक्षिण भारत के कई राज्यों पर भारी वर्षा होगी और मानसून के डिक्लेयर की मैं कह सकता हूँ संभावनाएं बन जाएगी और मानसून महाराष्ट्र के कुछ इलाकों तक पहुँच सकता है, ऐसी संभावना इसके अकॉर्डिंग बन रही है। और अरेबियन सी में तापमान की बात कर लेता हूँ तो तापमान 28 से 29 डिग्री सेल्सियस के बीच बना और हुआ है और ये सिस्टम यानी कि साइक्लोन के बनने के लिए परिस्थितियाँ अनुकूल करता है। और जिस प्रकार से इस समय साइक्लोन के बनने की जो संभावना आशंका थी वो लगातार बढ़ रही थी और अब ये सिस्टम मॉडल दिखा रहे हैं तो इस प्रकार से बन रहा है और बंगाल की खाड़ी में भी सक्रियता बढ़ रही है। ऐसे में अगर देख लेते हैं चौदह जून को क्या कोई स्थिति रहती है तो आप देख सकते हैं कि साइक्लोन स्टॉर्म लगातार भारत के मेन रीजन की ओर बढ़ रहा है और मॉडल इंडिकेट कर रहे हैं कि सिस्टम के प्रभाव से मुंबई सहित नासिक, ठाणे, पालघर, रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग इन तमाम इलाकों पर भारी वर्षा होने की संभावना रहेगी। साथ साथ आप देख सकते हैं कि दक्षिण भारत के कई राज्यों पर इसका प्रकोप देखने को मिलेगा और ये जो मेन रीज़न है, जिस प्रकार से मैंने बताया कि घाट वाले इलाकों पर काफ़ी तेज़ हवाएँ चलेगी और कह सकते हैं हम कि अतिवृष्टि भी कुछ स्थानों पर देखने को मिल सकती है। साथ साथ सिस्टम की बात करूँ तो सिस्टम लगातार इंटेंसिफाई होता हुआ उत्तर पूर्वी दिशा में आगे बढ़ रहा है, उत्तर पूर्वी की तरफ यहाँ पे इस प्रकार से। तो क्या ये गुजरात पर लैंडफॉल करेगा या मुंबई के अंदर ही लैंडफॉल कर सकता है? इस प्रकार से अगर ये बढ़ता है मुंबई महाराष्ट्र की ओर तो काफ़ी भीषण तबाही मचा सकता है। ऐसे में अलर्ट तो यहाँ पर तेरह जून को रहेगा और अभी भी ट्रैक में बदलाव आ सकता है, मैं ये पक्का नहीं कर सकता क्योंकि मॉडल बार बार चेंजेस होते हैं, IMD Modal prediction भी कभी कभी चेंज हो जाते हैं। और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि बंगाल की खाड़ी से काफ़ी ज़्यादा नमी भरी हवाएं पहुंच रही है और सिस्टम यहाँ पर बना हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि पूर्वोत्तर भारत के एक बड़े इलाके पर भीषण वर्षा होने की संभावनाएं बन रही है। साथ साथ मौसम विभाग द्वारा डिक्लेयर कर दिया जाएगा कि पूर्वोत्तर भारत के तमाम राज्यों पर मानसून का आगमन हो गया है। और ये आपने देखा कि किस प्रकार से इंटेंसिफाई हो रहा है। चलिए आगे क्या कुछ कह रहे हैं मॉडल साइक्लोन के ऊपर तो देख लेते हैं। ये पंद्रह जून की तस्वीरें हैं और जो आशंकाएं संभावनाएं लगातार बन रही थी, जिस प्रकार से मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि सिस्टम क्या उत्तर पूर्वी दिशा में आगे तो नहीं बढ़ेगा, लेकिन मॉडल इंडिकेट कर रहे हैं कि सिस्टम मुंबई महाराष्ट्र पर लैंडफॉल कर सकता है, यानी कि अब भारत के ऊपर खतरे का जो डबल ट्रेलर है वो देखने को मिल सकता है अगर सिस्टम इसी दिशा में आगे बढ़ता है फिर से। तो इसके अनुमान साइक्लोन की इंटेंसिटी में ही टकराने की है। उसके बाद धीरे धीरे ये मेन रीजन के पास पहुंचेगा तो ये सिस्टम डीप डिप्रेशन की क्षमता में पहुंच जाएगा। और आप देख सकते हैं मुंबई के ऊपर इसका लैंडफॉल दिखा रहा है मॉडल। तो अभी ज़्यादा कुछ सुनिश्चित नहीं है कहना, मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा क्योंकि घबराने की भी इतनी आवश्यकता नहीं है। सिस्टम में लगातार ट्रैक में बदलाव होते हैं तो अभी कुछ कह नहीं सकते। बाकी गुजरात के कई इलाकों पर भारी वर्षा देगा ये और बारिश की गतिविधियाँ महाराष्ट्र के कई इलाकों पर भीषण होगी। मुंबई में समुद्र के आसपास काफ़ी ऊंची ऊंची लहरें उठने की संभावना इसके अकॉर्डिंग बन रही है। और दक्षिण के प्रायद्वीप भारत यानी कि दक्षिण के जो पेरलर इलाके हैं समुद्र से लगे हुए, इन इलाकों पर भी काफ़ी भीषण वर्षा होने की संभावना बन रही है और ये मानसून को कहीं ना कहीं उठक पटक कर सकता है, मानसून को आगे बढ़ाने में प्रोग्रेस कर सकता है। और दूसरी तरफ बंगाल की खाड़ी के ऊपर आप देख सकते हैं लगातार एक नया सिस्टम हम कह सकते हैं विकसित हो जाएगा, यहाँ पर डिप्रेशन की क्षमता पहुँच जाएगा। और इसके अकॉर्डिंग हम देखें तो पूर्वोत्तर भारत के एक बड़े इलाके पर भारी वर्षा होने की संभावना है, जहाँ पर गंगा के मैदानी इलाकों तक वर्षा में बढ़ोतरी होगी। और सिस्टम का ट्रैक और मैंने आपको बताया सिस्टम के लैंडफॉल की भी मैंने आपको बताई प्रोग्रेस क्या कुछ है। और ये था सिस्टम को लेकर नया अपडेट और IMD Modal प्रोजेक्शन के साथ लगातार मॉडल चेक मैं कर रहा हूँ और कुछ भी नया बदलाव होता तो मैं आपको फिर से नोटिफिकेशन दूंगा। और ये था साइक्लोन के ऊपर नया अपडेट। तो मिलते हैं अगले वीडियो के दौरान और अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।